बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का। आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे class 11 history यानी इतिहास के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में। बेसिकली इस वीडियो में हम आपके दो चैप्टर, एक है चैप्टर नंबर 5 यायावर साम्राज्य और एक है चैप्टर नंबर 6 तीन वर्ग। इन दोनों ही चैप्टर के जितने भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से लॉन्ग क्वेश्चन आंसर जो होते हैं, यानी कि 8 मार्क्स जो क्वेश्चन आंसर होते हैं, उन सभी को हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। बेसिकली टोटल इन दोनों ही चैप्टर से हम 5 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को डिस्कस कर लेंगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आने वाले 25 से 30 मिनट की इस वीडियो को कंप्लीटली देख लेना, हर एक क्वेश्चन का आंसर बहुत ही इजी वे में आपको समझा दूंगा, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर करें और चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें, ठीक है। शुरुआत करते हैं। एक ऐसा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो कि हमेशा most of the question paper में पूछा ही गया है। Question number 1, chapter number 5, Genghis Khan की सैनिक उपलब्धियों का वर्णन कीजिए तथा उसकी सफलता के क्या कारण थे बताइए। तो सिंपल सा आंसर बताना है चंगेज खान की सैनिक उपलब्धियां। शुरुआत हम इस तरीके से करेंगे कि चंगेज खान का जब जन्म होता है और जब उसकी मृत्यु होती है, मृत्यु होती है चंगेज खान की 1227 ईस्वी में, जन्म से मृत्यु तक बेसिकली इसने बहुत से युद्ध लड़े और उसमें हमेशा इसकी जीत भी हुई थी, मोस्टली जो युद्ध थे, ठीक है। अब इसी संबंध में ये युद्ध जो जीतता था तो वो इसकी सैनिक उपलब्धि को यहाँ पे दर्शाता। कैसी थी इसकी सैनिक उपलब्धियां? बहुत ही अच्छी थी, बहुत ही प्रसिद्ध थी, बहुत ही खतरनाक थी, जो कि किसी को भी हरा सकती थी। सबसे पहले इसने क्या किया, चंगेज खान ने स्टेपी क्षेत्र की एक युद्ध शैली थी, इसने उसको क्या कर दिया, थोड़ा सा उसमें चेंजेस किए और अपने अनुसार उसमें बदलाव करने शुरू किए, और इससे अपने अनुसार जब बदलाव किए तो ये तेजी से हम कह सकते हैं कि मजबूत हो गया, ठीक है। अब ये जो चंगेज खान था ये घुड़सवार में कुशल था, यानी कि ये इसको घुड़सवारी बहुत अच्छे तरीके से आती थी। तो इसने क्या किया, अपनी सेना को घुड़सवारी का प्रशिक्षण दिया और उसे भी घुड़सवारी सिखा दी। और जब घुड़सवारी सिखाई तो चंगेज खान जो था उसे तीरंदाजी का बहुत अच्छा कौशल था, तो वो घुड़सवारी के साथ साथ तेज रफ्तार के साथ में तीरंदाजी भी बहुत अच्छी कर लेता था। जब घुड़सवारी की शुरुआत हुई, तीरंदाजी का अनुभव हुआ, तब चंगेज खान की जो सेना थी वो बहुत तेजी से विकसित होने लगी, क्योंकि देखो एक तरफ है पैदल सैनिक, ठीक है, और एक तरफ है घुड़सवार, एक तरफ है तलवार, तलवार यानी कि जिनके पास म्यान मतलब तलवार होती है, एक तरफ है तीरंदाजी जिससे दूर से भी किसी व्यक्ति को मारा जा सकता है। तो यहाँ पे चंगेज खान की सेना क्या थी, वो घुड़सवारी थी और तीरंदाजी के अनुभव वाली थी, तो यानी कि वो बहुत तेजी से मजबूत सेना बनती चली गई, ठीक है। स्टेपी प्रदेश में घुड़सवार जो थे वो सदैव फुर्तीले होते थे और बड़ी तेज गति से यात्राएं किया करते थे। ये हो गया, ठीक है। उसके बाद चंगेज खान ने देखा कि शीत मौसम में युद्ध अभियान प्रारंभ किए जाने चाहिए, क्योंकि इस समय क्या होता है, नगरों और शिविरों में प्रवेश करने के लिए बर्फ से जमी हुई नदियों का राजमार्गों के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। कि चंगेज खान जो था वो मोस्टली जो है अपने किसी भी यदि दुश्मन को या फिर कहीं पे कब्जा करना है तो वो क्या करता था, शीत मौसम में जब नदियां जो थी वो बर्फ में जम जाती हैं उस समय अपने युद्ध अभियान को चलाता था, क्योंकि उससे क्या होता था, नदियां बर्फ में जम जाएंगी तो आसानी से जो है राजमार्ग के रूप में उपयोग कर सकेंगे और कोई भी जो है इजीली आ जा सकेगा और आसानी से हम किसी पे आक्रमण भी कर पाएंगे, ठीक है। और अगर हम मान लो उधर से लूट के भी आ रहे हैं, ठीक है, और तो हम क्या करेंगे उसको वहीं पे तोड़ देंगे, ठीक है, तोड़ देंगे तो वो अंदर आ ही नहीं सकते हमारे राज्य की तरफ, है ना। तो ये चीजें। फिर यहाँ पे चंगेज खान ने बेसिकली घेराबंदी यंत्र और नेफ्था बमबारी के महत्व को जान लिया, यानी कि चंगेज खान ने पहले तो घेराबंदी एक, एक बेसिकली युद्ध नीति थी उसको देखा, फिर घेराबंदी के संबंध में एक यंत्र आया, ठीक है, उसके इस साम्राज्य में बेसिकली विकसित हुआ, तो उसने उसके महत्व को समझा। साथ ही साथ नेफ्था बमबारी यानी कि बमबारी कैसे की जाएगी और इसका क्या महत्व हो सकता है ये ये समझ गया था। साथ ही उसके कुछ इंजीनियर थे, इन्होंने शत्रुओं के विरुद्ध अभियान में इस्तेमाल किए गए जो हल्के चल उपस्कर थे, ठीक है, हल्के चल उपस्कर, इनसे क्या किया इन्होंने युद्ध में आ, मतलब ये जो चल उपस्कर हुआ करते थे, जैसे आपने देखा होगा ना कि अंग्रेज जो हुआ करते थे उसमें जो, जो बंदूक लेके रहते हैं उसमें केवल चाकू लगा होता है, गोली नहीं चलती है, तो वही इस तरीके से उनका भी इस्तेमाल जो है वो तेजी से यहाँ पे बढ़ने लगा इनकी इंजीनियरों की वजह से। तो सफलता के कारण ये दो पॉइंट और सैनिक उपलब्धियां ये सारे पॉइंट, ठीक है। तो इस तरीके से चंगेज खान का ये क्वेश्चन आई होप आपको इजीली समझ में आ गया हो, ठीक है बच्चों। तो क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन के। इस चैप्टर में एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चंगेज खान और मंगोलों का विश्व इतिहास में क्या योगदान है, यानी कि आपको बताना है सेकंड क्वेश्चन में चंगेज खान और मंगोलों का विश्व इतिहास में स्थान। बेसिकली देखो, मंगोल जो थे, मंगोलों के लिए चंगेज खान अब तक का एक सबसे महान शासक था। क्या था बच्चों? एक महान शासक था। कैसे था? ऐसे कहेंगे, मंगोलों को सबसे पहले तो चंगेज खान ने संगठित किया, साथ ही साथ एक लंबे समय से लड़ाई चली आ रही थी जो मंगोलों के कबीलाई लोग थे और चीनी जो थे, ये चीनी लोग मंगोली कबीलाई लोगों का शोषण किया करते थे। तो चंगेज खान ने चीनियों के लोगों से हाथापाई की, मतलब हाथापाई यानी कि युद्ध किया, उन्हें युद्ध में परास्त किया और, उन, और मंगोल जो लोग थे उन्हें चीनियों के द्वारा शोषण से मुक्ति दिलवाई, तो इसलिए महान शासक बना। इसने इस मंगोल साम्राज्य को और बहुत ज्यादा मजबूत बनाया और एक होता है ना कि अपने क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में इसको और तेजी से बढ़ाना शुरू कर दिया था। तो वो सब किसने किया? चंगेज खान ने। व्यापार के रास्ते में चंगेज खान ने बहुत ज्यादा बदलाव किए, ठीक है। जब व्यापार के रास्तों में, बाजारों में बदलाव किए तो यहाँ पे बहुत सारे व्यापारिक लोग आए, व्यापार बढ़ा बहुत तरीकों का, विदेशी मुद्रा आई जिससे विदेश विदेशी व्यापार बढ़ा, विदेशी यात्री आए, जैसे कि एक व्यक्ति था वेनिस के वेनिस का था मार्को पोलो, ये एक दूर का यात्री था, तो ये आया यहाँ पे और इसने चंगेज खान के बारे में बहुत सारी बातों को देखा, मंगोल साम्राज्य को समझा अच्छे तरीके से। फिर यहाँ पे एक व्यक्ति था जिसका नाम था तैमूर, एक शासक था बेसिकली तैमूर। ये एक विश्वव्यापी राज्य की आकांक्षा रखता था, यानी कि ये सोचता था कि मुझे ना पूरे विश्व पे राज रखना है। तो इसने अपने अपने आप को खुद को राजा घोषित करने के संकोच, मतलब संकोच किया। क्यों किया? क्योंकि ये जो तैमूर था ना, ये चंगेज खान का वंशज नहीं था, लेकिन चंगेज खान ने उसे अपने खानी परिवार के दामाद के रूप में प्रस्तुत किया, मतलब दामाद के रूप में उसे अपनाया था बेसिक, ठीक है। तो इसीलिए तैमूर जो था वो कहता था मैं ना पूरे विश्व पे राज करना चाहता हूँ, लेकिन वो राजा अपने आप को घोषित नहीं कर सकता था क्योंकि उस समय सिंहासन किस पर आधारित था, पित, बेसिकली वंश के आधार पे, तो ये चंगेज खान का वंशज था नहीं, तो इसलिए चंगेज खान ने इसे अपने दामाद के रूप में स्वीकार किया और इसे राजा बनाया, ठीक। फिर यहाँ पे और कुछ बातें आ जाएंगी। मंगोल शासक जो थे वो स्वयं ही बहुत सारे धर्म, बहुत सारी आस्थाओं से संबंध रखते थे, जैसे कि शमन, बौद्ध, ईसाई और इस्लाम, बहुत सारे धर्मों के लोग इनके शासन में शामिल हुआ करते। साथ ही मंगोल शासकों ने जितनी भी जातियां थी, जितने भी धर्म थे, उन सभी को प्रशासक में, प्रशासन में, दरबार में जगह दी, हथियारबंद सैन्य दल के रूप में उन्हें भर्ती किया। यानी कि ये लोग जो थे मंगोल खान, मंगोल या चंगेज जो भी थे, इन दोनों ने कभी भी, यानी कि इन सभी ने कभी भी धर्म को लेकर, जाति को लेकर विभेद नहीं किया, ठीक है। इनका शासन बहुजातीय था, यानी कि बहुत सारे जाति के लोग थे, बहुभाषी लोग थे, बहुधार्मिक था, जिसमें बहु संविधान का कोई भय नहीं। सबसे आखिरी पॉइंट, मंगोलिया आज एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में अपनी पहचान बना रहा है। उसने चंगेज खान को एक महान राष्ट्र नायक के रूप में लिया है, जिसका सार्वजनिक रूप से सम्मान भी किया जाता है और जिसकी उपलब्धियों का वर्णन करते हुए वो लोग गर्व महसूस करते हैं। ठीक है बच्चों, तो चंगेज खान के विश्व इतिहास के योगदान के संबंध में पहले पॉइंट आप ये लिखोगे, ठीक है, और उसके बाद आप ये पॉइंट इजीली लिख दोगे। तो दोनों ही क्वेश्चन इजी वे में मैंने आपको समझा दिए हैं, आई होप आप समझ गए होंगे। अच्छा हाँ, अगर आपको कोई भी क्वेरी क्वेश्चन डाउट हो ना, तो आप हमें Instagram पे मैसेज कर देना, ये हमारी Instagram की आईडी है, ठीक है, चैनल के नाम से ही है स्मॉल लेटर्स में। और Telegram group को बच्चों जरूर ज्वाइन करना, जीएसके 11 का, यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट अपडेट्स, वीडियोस मिलते रहते हैं, ठीक है। फीडबैक जरूर देना कमेंट बॉक्स में, अच्छी लगी वीडियो तो, और लाइक शेयर जरूर करिए, कीजिएगा। बेसिकली देखो ये जो दो क्वेश्चन थे ना, दो क्वेश्चन को आठ मिनट के अंदर हमने बहुत अच्छे तरीके से। अगले चैप्टर की बात करते हैं, चैप्टर नंबर सिक्स। इसमें से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन ये है कि चौदहवीं शताब्दी के आरंभ में यूरोप को, यूरोप का जो आर्थिक विस्तार था वो धीमा पड़ने लगा, इसका समालोचनात्मक परीक्षण कीजिए। देखिए कई बच्चे जो हैं इस वर्ड को देखकर बहुत ही ज्यादा घबरा जाते हैं, इसका क्या मतलब है? आपको सिंपल सा बताना है कि चौदहवीं शताब्दी के आरंभ में यूरोप का जो आर्थिक विस्तार था वो आखिर धीमा क्यों पड़ गया, इसके कारण बताना।
ठीक है, तो शुरुआत होगी पॉइंट नंबर वन से कि तेरहवीं शताब्दी के अंत तक क्या हुआ, उत्तरी यूरोप में तेज ग्रीष्म ऋतु का स्थान ठंडी ग्रीष्म ऋतु ने ले लिया। आप सभी को पता है ग्रीष्म ऋतु में जो दिन होते हैं वो काफी छोटे होते हैं, रातें लंबी होती है, तो इसमें सूरज जो है वो रोशनी आ नहीं पाती ज्यादा अच्छे से, तो इसलिए फसल जो थी उसकी पैदावार के मौसम काफी छोटे हो गए और इसकी वजह से उपजाऊपन भी कम हो गया और बेसिकली खाद्यान्न जो था वो संकट उमड़ने लगा। तूफान आए, सागरीय तूफान आए, बाढ़ आई, इसकी वजह से खेत खलिहान फसल नष्ट होते चले गए और जो भी आ, सरकार को आमदनी होती थी वो भी कम होने लगी। तो सरकार ने क्या किया, पहले तो लोगों के पास खाने के लिए है ही नहीं कुछ भी, तो कर कहाँ से देंगे, और उतने में भी सरकार ने करो जो कर हुआ करते जैसे दस रुपए कर था पहले, अब बीस उसे कर दिया। तो जहां बच जहां लोगों के पास पहले पांच रुपए कर देने के लिए होते थे, अब वो एक भी नहीं है, अब वहां उन्हें बीस रुपए कर के लिए देने होंगे, कहाँ से देंगे। तो इसकी वजह से आर्थिक स्थिति बहुत ज्यादा फैल रही थी, भ्रष्टाचार बढ़ रहा था और भुखमरी फैलती जा रही थी। ठीक, तीसरा पॉइंट, पहले की गहन जुताई की वजह से। पहले क्या था, गहन जुताई होती थी जिससे तीन फसल उगाई जाती थी, तीन से दो से तीन फसलें। अब इसकी वजह से क्या हुआ, मिट्टी की उपजाऊपन क्षमता खत्म होने लगी और जब ये खत्म होने लगी तो पैदावार जो थी वो कम होने लगी, खाद्यान्न संकट उमड़ पड़ा। चरागाहों की कमी हुई। चरागाह यानी कि जहाँ पे जो पशु चारक वगैरह होते थे अपने पशु को चराया करते थे, तो ऐसे स्थानों की कमी वहां पे होने लगी। जनसंख्या वृद्धि हुई, तो जनसंख्या वृद्धि के कारण संसाधन बहुत तेजी से कम होने लगे। संसाधन जो थे जितने थे भी उन पे दबाव पड़ने लगा और जो नहीं थे वो तो कहते ही नहीं बिल्कुल। ठीक है, फिर यहाँ पे एक बहुत बड़ा अकाल पड़ा। कब पड़ा? तेरह सौ पंद्रह से सत्रह सौ के बीच में। सिंपल सी बात है, पैदावार के मौसम छोटे हो गए, ठीक है, भूमि की उपजाऊपन क्षमता खत्म हो गई, चरागाह बचे नहीं और संसाधन कम पड़ने लगे, तो इसकी वजह से क्या हुआ, अकाल पड़ गया। और साथ ही चरागाहों की कमी की वजह से तेरह सौ बीस ईस्वी के आसपास में हजारों की संख्या में पशु जो पशु थे इनकी भी मृत्यु होने लगी थी। ठीक है, तो ये परिवर्तन आए और धीरे धीरे करके इसमें कुछ और परिवर्तन देखे गए। यहाँ पे व्यापार प्रभावित हुआ। कैसे? ऑस्ट्रिया व सर्बिया, यहाँ पे जो चांदी की खाने हुआ करते थे, जहाँ पे ये जो यूरोप था यहाँ पे व्यापार होता था बेसिकली चांदी के रूप में, चांदी मतलब कुछ भी खरीदते तो चांदी दिया करते थे। तो जब चांदी का उत्पादन में कमी आ गई तो धातु मुद्रा के व्यापार में, मोहरें बनाने में इस संबंध में कमी हुई, जिससे व्यापार बहुत तेजी से गिरता चला गया। अब जो जलपोत थे यूरोप में आया करते थे व्यापार के लिए, तो इन जलपोतों के माध्यम से एक व्याम महामारी छा गई। कौन सी? जिसे कहते थे ब्यूबोनिक प्लेग, यानी कि चूहों से फैलने वाली बीमारी, जिसमें लाखों लोग संक्रमित हुए और हर एक व्यक्ति आने वाले चौबीस घंटे में मर ही जाता था इससे। ठीक है, मजदूरों की संख्या में बहुत तेजी से कमी आई। सिंपल सी बात है, लाखों लोग मरे हैं भुखमरी के कारण, अकाल के कारण, इससे ब्यूबोनिक जो प्लेग महामारी थी इसकी वजह से। अब जो मजदूर बचे थे वो जिस काम का पहले सौ रुपए लिया करते थे, अब वो उस काम का ढाई सौ रुपए लेने लगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर एक नई शासन व्यवस्था लागू की गई यूरोप में, वो क्या थी, इसमें शासक जो था वो पहले क्या था, शासक सबसे ऊपर होता था, तो अब वो शासक शिखर पर नहीं था, बल्कि अब जो है एक दरबारी समाज हो गया, एक आश्रयदाता हो गया, इस तरीके से, ठीक है। तो ये कुछ यूरोप के आर्थिक विस्तार के धीमा पड़ने के कारण थे और हर एक क्वेश्चन का आंसर इजी वे में मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है। तो चैप्टर नंबर सिक्स का ये था हमारा पहला क्वेश्चन, ठीक है बच्चों, इजीली आप इसे यहाँ से पढ़ सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। सेकंड में पूछा गया बच्चों, चौदहवीं शताब्दी से ठीक 300 वर्ष पहले, क्वेश्चन नंबर सेकंड, ग्यारहवीं शताब्दी में यूरोप में होने वाले विभिन्न प्रौद्योगिकी बदलावों को बताइए। देखो बेसिकली चौदहवीं शताब्दी में क्या था कि आर्थिक विकास जो था वो क्या हुआ, इसका धीमा पड़ गया, लेकिन उससे पहले ग्यारहवीं शताब्दी में ये अपनी चरम सीमा पे था। तो अब हमें बताना है कि ये चौदहवीं शताब्दी में धीमा के चलो तो कारण ये तो पता चल गए, लेकिन ये किस तरीके से विकसित बहुत तेजी से हुआ था, अब इसके कारण बताने ग्यारहवीं शताब्दी के संबंध, ठीक है। यानी कि दोनों ही क्वेश्चन एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड के आंसर को डिस्कस किया जाए। बेसिकली देखो ग्यारहवीं शताब्दी में क्या हुआ कि कृषि उत्पादन में तेजी से बढ़ोतरी होने लगी और भोजन की उपलब्धता दुगनी हुई, ठीक है। और ठीक इसी के उलट क्या होता है, चौदहवीं शताब्दी में होता है, ठीक है। दो खेतों में क्या हुआ, दो खेतों की व्यवस्था के स्थान पे तीन खेतों वाली व्यवस्था, यानी कि दो फसलों की जगह तीन फसलों को यहाँ पे उगाया जाने लगा। लकड़ी के हल्के स्थान पर अब जो था लोहे के भारी नोक वाले सांचेदार पटरे का उपयोग होने लगा, हल्का उपयोग होने लगा। इसकी वजह से क्या होता था, भूमि जो थी वो अधिक गहराई तक खोजी जा सकती थी, जिससे उपजाऊपन क्षमता बहुत तेजी से विकसित हुई। और जब ये विकसित हुई तो सिंपल सी बात है भाई, उत्पादन तेजी से बढ़ेगा, भोजन सिंपल सी बात है बढ़ ही जाएगा। अब जो था पशुओं के गले के स्थान पर जुआ, यानी कि होता ना कि हल जो था उसका जुआ पशुओं के गले पे रखा जाता था, लेकिन अब जो है वो उनके कंधे पे रखा जाने लगा। घोड़ों के खुरों में अब लोहे की जगह नाल, मतलब लोहे की नाल का उपयोग किया जाने लगा, जिससे कि उनके खुर खराब नहीं होते थे और घोड़े की मृत्यु ज्यादा जल्दी नहीं होती थी, ठीक है। कृषि के लिए वायु एवं जल शक्ति, अर्थात खेती करने के लिए वायु शक्ति के रूप में, जल शक्ति के रूप में इसका प्रयोग तेजी से किया जाने लगा। साथ ही साथ यहाँ पे संपीड़क व चक्कियों से भी वायु और जल शक्ति का प्रयोग होने लगा। मतलब क्या भाई, यानी कि देखो चक्कियों से भी, मतलब चक्कियों में संपीड़कों, संपीड़क का मतलब है किसी चीज को बनाने के लिए, किसी तरल धातु को बनाने के लिए चक्कियां, यानी कि आटा वगैरह पीसने टाइप में, तो ऐसे में वहां पे कुछ ऐसा होगा, तो इसके लिए क्या हुआ, जल शक्ति, वायु शक्ति, इसका उपयोग किया जाने लगा।
कृषकों के द्वारा खेती योग्य जो भूमि थी इसका विस्तार जब तेजी से किया जाने लगा, व्यापार तेजी से होने लगा, खाद्यान्न में और तेजी से वृद्धि होने लगी, तब यहाँ पे चौथे वर्ग का उदय हुआ। तो क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जा सकता है, चौथे वर्ग के उदय की पृष्ठभूमि समझाइए, पृष्ठभूमि समझाइए। तो आपको पूरा का पूरा यही आंसर लिखना है जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, ध्यान से समझ लेना। अगर क्वेश्चन पूछा जाए चौथे वर्ग के उदय की पृष्ठभूमि को समझाइए तो सेम आंसर यही लिखना है, ठीक है। कृषि का जब विस्तार हुआ तो कृषि के विस्तार के साथ में सिंपल सी बात है, जनसंख्या का विस्तार होगा, व्यापार भी बढ़ेगा और नगरों का भी विस्तार यहाँ पे तेजी से होने लगा। फिर यहाँ पे कृषि दास नगरों में छिपकर स्वतंत्र जीवन व्यतीत किया करते थे। और सबसे आखिरी पॉइंट, नए नए व्यवसाय, जैसे कि नए नए व्यवसाय इसने चौथे वर्ग के उदय में बहुत ज्यादा योगदान दिया, जैसे कि व्यापार तेजी से बढ़ना, दुकानदारी, विशिष्ट कौशल वाले साहूकारों का बढ़ना, वकील, चिकित्सक या फिर अध्यापक, इन सभी ने चौथे वर्ग के उदय में बहुत ज्यादा बेसिकली हम कह सकते हैं योगदान दिया। ये चौथे वर्ग की विशेषता भी मान सकते हो आप, ठीक है। तो ग्यारहवीं शताब्दी में जो भी हुआ ठीक इसका उलट हुआ चौदहवीं शताब्दी में, ठीक है। तो ऐसे याद आप कर लो, आप याद कर लोगे, है ना। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड, ग्यारहवीं शताब्दी में यूरोप में होने वाले विभिन्न बदलावों की विवेचना इस तरह से, ठीक है बच्चों। इसमें वैसे क्वेश्चन बन सकता था, जो मेनर होता है ना, मेनर यानी कि आपका जो द्वितीय वर्ग होता है, ठीक है, द्वितीय वर्ग, उसके बारे में, उसके बारे में आठ मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है, उसे आप रेडी कर लेना। वेल यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को डिस्कस कर लेते हैं, सबसे आखिरी क्वेश्चन नंबर थर्ड। यहाँ पे हमें बताना है, एक थे फ्रांस के सर्फ यानी कि ये भी दासी थे, और एक थे रोम के दास, इन दोनों की जीवन की दशा की आपको तुलना करनी है। फ्रांस के सर्फ और रोम के दास, इन दोनों की तुलना करनी है। तो बेसिकली चाहे हम फ्रांस के सर्फ की बात कर लें, चाहे रोम के दास की बात कर लें, यहाँ पे दोनों के लिए एक चीज सबसे अहम थी, वो थी दोनों का शोषण होना, यानी कि दोनों का ही शोषण जो है वो यहाँ पे हुआ होता था, किसी की स्थिति अच्छी नहीं थी। पहले बात करेंगे रोम के दास की। रोम के दास के रूप में ये जो लोग हुआ करते थे रोम के दास के रूप में, बेसिकली इन्हें तीन प्रमुख वर्गों से सबसे निचला दर्जा दिया जाता था, ठीक है। तीन प्रमुख वर्ग होते थे, उसमें भी सबसे निचला वर्ग, निचले वर्ग का दर्जा होता था इन दासों। पहला पॉइंट, निचले वर्ग का दर्जा। दूसरा, पूर्ण रूप से इन लोगों को, इन दासों को सामाजिक तौर पर, राजनीतिक तौर पर या फिर आर्थिक तौर पर किसी भी प्रकार का कोई अधिकार नहीं होता था और ना ही तो उन्हें सामाजिक न्याय वगैरह को प्राप्ति करने का अधिकार मिलता था। इनकी स्थिति बहुत ही दयनीय हुआ करती थी। रोमन दासों के साथ में पशुओं के जैसा व्यवहार किया जाता था, जैसे पशु होता है ना वैसा व्यवहार किया जाता था। इन्हें इनकी मूलभूत जरूरत, रोटी, कपड़ा, मकान, इनसे भी वंचित किया जाता था। सिर्फ और सिर्फ एक पशु जो होता है ना, कैसे भी फेंक दो इधर तो पड़ा रहेगा, वैसे ही दासों के साथ व्यवहार किया जाता था। कहाँ पे? रोम के अंदर।
लेकिन अगर हम वर्तमान की बात करें, वर्तमान में जो रोम हुआ करते थे, या फिर ये कह सकते हैं कि उस थोड़े समय के पश्चात बाद में कुछ लोग थे, उन्होंने इन रोम के दासों के प्रति सहानुभूति दिखाना शुरू कर दिया था। दासों को लेकर रोमन साम्राज्य में प्रायः संघर्ष देखे जाते थे, यानी कि संघर्ष वहां पे होते रहते थे। कई बार यह देखा गया केवल मनोरंजन के लिए इन दासों को जंगली पशुओं के सामने डाल दिया जाता। अब देखो कितनी दयनीय स्थिति है कि एक दास अपने आप की मौत को स्वीकार करने के लिए मजबूर है। वहां पे जो शासक वर्ग हुआ करता था, ये इनको जंगली पशुओं के सामने केवल मनोरंजन के लिए कैसे उनको जंगली पशु खाएगा, कैसे ये दौड़ेगा, कैसे चीखें निकलेंगी इसकी, उन सभी को सुनने के लिए शासक केवल इसे पशु के सामने डाल देते थे। यानी कि रोम के दास जो हुआ करते थे ना, उनकी स्थिति बहुत ही ज्यादा खराब थी। इससे अच्छा तो उनका मृत्यु को पाना अच्छा था, इस दास की स्थिति से रोम के दासों का तो मृत्यु पाना अच्छा था। ठीक है, वो कहते हैं ना
The Bluetooth device.
कि सौ दिन घुट घुट के मरने से क्या फायदा है, इससे अच्छा तो है कि एक दिन शेर की जैसे जियो और मर जाओ, कम से कम लोग याद तो रखेंगे, है ना, ये चीज थी। तो रोम के दास में वो सौ दिन घुट घुट के मर रहे थे बेसिकली, ये वाली कहानी। फिर यहाँ पे आए फ्रांस के, आ, फ्रांस के सर्फ, ये भी दासी थे बेसिकली, लेकिन ये फ्रांस के सर्फ जो थे ये किसान थे बेसिकली। कौन थे? ये किसान थे। और फ्रांस में किसानों को, जैसे रोम में जितने तीन वर्ग थे उसमें दासों को सबसे निम्न वर्ग का दर्जा दिया जाता था, इसी तरीके से फ्रांस में जो किसान थे इन्हें सबसे निम्न वर्ग का दर्जा दिया जाता था, जैसे रोम के हुआ करते थे। इनकी समाज में संख्या बहुत ही ज्यादा होती थी, इसीलिए इन पे बहुत ज्यादा प्रतिबंध देखने को मिलते थे। यानी कि उस समय इन किसानों पर जन इनकी संख्या भी बढ़ी थी और प्रतिबंध भी बहुत कठोर इन पे लगाए गए थे। जैसे कि उन्हें अपने मालिकों के लिए, मालिकों से खेती के लिए भूमि का उपज का एक निश्चित भाग देना पड़ता था। यानी कि ये जो किसान होते थे, मान लेते इन्होंने एक साल में दस हजार यानी कि टेन थाउजेंड रुपीज तक का इन्होंने क्या किया है, फसल उत्पादन किया है। यहाँ पे एक नियम बना, बना दिया गया था कि इसमें से फिफ्टी परसेंट आपका जो फसल रहेगा वो जाएगा आपके शासक के पास में। ठीक है, तो सिंपल सी बात है भाई, इन्हें देना पड़ता था, ये एक ऐसा नियम बना दिया, तो इससे इनकी स्थिति बहुत ज्यादा खराब होने लगी। सर्फों को अपने भूस्वामी, भूस्वामी जो होते थे उनके खेतों पर बिना पैसे के काम करना पड़ता था, यानी कि बेगार करना पड़ता था। अर्थात जो सर्फ हुआ करते थे ये अपने भूस्वामी यानी कि जिसके खेती जिन पर बेसिकली देखो सिंपल से याद रख लो कि सर्फ जो हुआ करते थे ये इनके जो भूस्वामी होते थे उनके खेतों पर बेसिकली इन्हें बेगार करना पड़ता था। जिनके पास खेती नहीं होती थी किसानों के पास में, उन्हें बेगार करना पड़ता था, यानी कि बिना पैसे के काम।
मजदूरी दिए बिना ही उनसे मकवान, मकान बनवाए जाते थे, उनसे लकड़ियां कटवाई जाती थी, लकड़ियां चरवाई जाती थी, पानी भरवाए जाते थे, घरेलू काम करवाए जाते थे, झाड़ू लगवाई जाती थी, बहुत सारे काम होते थे। ये सब इन किसानों से, इन सर्फों से बिना पैसे के करवाया जाता था। यदि ये सर्फ आजाद होना चाहे या मुक्त होना चाहते थे या कभी कोशिश भी करते थे तो उन्हें पकड़कर कठोर सजा दी जाती थी, कभी-कभी तो उन्हें मौत के घाट भी उतार दिया जाता था। तो चाहे यहाँ पे हम रोम के दास की बात करें, ठीक है, चाहे हम फ्रांस के सर्फ की बात करें, डज नॉट मैटर, स्थिति दोनों की एक ही थी, वर्ग बेशक से अलग है, एक दास है एक किसान है, और किसानों को यहाँ पे सर्फ का दर्जा दिया गया था। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर ये तीसरा क्वेश्चन भी हमारा हो जाता है कंप्लीट। ठीक है, तो इस तरह से आज के इस वीडियो के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आप एक बार दोबारा देख लो। चंगेज खान की सैनिक उपलब्धियों का आपको वर्णन करना था, पूरा का पूरा क्वेश्चन एक ही बार में, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है ना दोस्त, स्क्रीनशॉट ले लो, इजीली समझ में आ जाएगा। आगे देख लेते हैं चंगेज खान और मंगोलों का विश्व इतिहास में क्या स्थान है। As it is same answer लिखना है, थोड़ा सा आधा ये है और आधा आपका यहाँ पे। इस चैप्टर से यही दो क्वेश्चन बनते हैं। सेकंड आपका जो चैप्टर था बच्चों यहाँ पे चौदहवीं शताब्दी में आरंभ, चौदहवीं शताब्दी के आरंभ में यूरोप का आर्थिक विस्तार धीमा पड़ने के क्या कारण थे, तो आधा आंसर आपका यहाँ पे दिया हुआ है और आधा आंसर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन, चौदहवीं शताब्दी से पहले ग्यारहवीं शताब्दी में जो प्रौद्योगिक बदलाव हुए यूरोप में वो बताने थे, तो सभी के सभी आप इजीली आंसर रीड आउट कर सकते हो, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर सबसे आखिरी क्वेश्चन जो भी हमने देखा, रोम के दास की स्थिति और फ्रांस के सर्फ की स्थिति की तुलना करनी है। तो रोम के दास की स्थिति कुछ इस तरीके की थी और फ्रांस के सर्फ की स्थिति कुछ इस तरीके की थी। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आज का हमारा ये जो वीडियो है वो यहाँ पे हो जाता है कंप्लीट। एंड आई होप कि आपको आज की ये वीडियो बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे समझ में आ गई होगी। अब यदि आपका कोई भी क्वेरी क्वेश्चन डाउट है तो आप हमें Instagram पे मैसेज कर सकते हो, ये हमारी Instagram की आईडी है। ठीक है, आप हमारे Telegram group को जरूर ज्वाइन करो, यहाँ पे डेली बेसिस आप डेली बेसिस पे आपको कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स वगैरह मिल सक, मिलती रहती हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और यदि आप चैनल पे पहली बार जुड़ गए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। वेल, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप सभी को आपके एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ते रहिए और अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।